Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं GB TECH STREET. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं BHIM के बारे में। ओप्स, इस BHIM के नहीं, इस BHIM के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोगों ने सुना होगा, आज गवर्नमेंट ने न्यू पेमेंट ऐप लॉन्च की है जिसका नाम है BHIM Bharat Interface for Money. आइए दोस्तों, अब इस ऐप को हम इंस्टॉल करते हैं अपने स्मार्टफोन में और फिर इसका देखते हैं फुल डेमो। ओके दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ इस ऐप को इंस्टॉल कैसे करना है। वैसे तो मैंने लिंक दे दिया है डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। बट अगर आप वहाँ से नहीं करना चाहते तो आप प्ले स्टोर में जाएंगे, प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में आपको टाइप करना है BHIM. तो आपको यहाँ पर सिर्फ छोटा BHIM ही मिलेगा, आपको कहीं पर भी वो ऐप देखने को नहीं मिलेगी। आपको काफ़ी नीचे जाना पड़ेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। ओके दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं ये BHIM app का आइकन है। इस ऐप को आपको इंस्टॉल करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं, हम इंस्टॉल कर लेते हैं। चलिए दोस्तों, जब तक ऐप इंस्टॉल हो रहा है मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें बता देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं, Bharat Interface for Money इस ऐप का नाम है। तो इस ऐप को स्टार्ट किया, इस सर्विस को स्टार्ट किया NPCI ने। जैसे कि आप देख सकते हैं, as compare to UPI apps ये ऐप यूज़ करने में बहुत ईजी है और इससे मनी आप सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं और यूजिंग IFSC code के थ्रू भी आप रिसीव कर सकते हैं, MMID के थ्रू भी रिसीव कर सकते हैं। और दोस्तों, इसके अंदर बैलेंस देख सकते हैं, अपना कस्टम जो भी अपना एड्रेस है वो क्रिएट कर सकते हैं, कोई भी एड्रेस जैसे भी आप चाहें। दोस्तों, इसके अंदर ट्रांजैक्शन की लिमिट पर ट्रांजैक्शन 10,000 है। जैसे कि आप लोगों ने देखा था UPI app में 1 लाख ट्रांजैक्शन लिमिट है और इसके अंदर पर डे ट्रांजैक्शन है 20,000 ओनली। और इसके अंदर लैंग्वेज अभी अवेलेबल है, ओनली 2 लैंग्वेज में अवेलेबल है, हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में अवेलेबल है। और जैसे कि आप देख सकते हैं ये बैंक्स हैं जो सपोर्ट करते हैं, अभी फ़िलहाल यही बैंक्स हैं। आइए दोस्तों, ऐप इंस्टॉल हो गई हुई, जैसे कि आप लोगों ने देखा, मैं ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद आपको सिंपली लैंग्वेज को चूज़ करना है, नेक्स्ट करना है, ओके। SMS से वेरिफिकेशन करना पड़ेगा आपको। सबसे पहले अपना मोबाइल नंबर, जैसे कि यार आपको SIM 1 से करना है या SIM 2 से करना है, जैसे कि बट आप इसके अंदर केयरफुल रहिए, जिस बैंक अकाउंट से आपका फ़ोन नंबर लिंक है उसी नंबर को आपको क्लिक करना है, दूसरे को नहीं करना है। ये फ़ोन नंबर के थ्रू ही बैंक को लिंक करता है।
जैसे कि देख सकते हैं इसके अंदर मेरे को ट्रांजैक्शन चार्जेस भी लगे हैं, पर SMS के जो ट्रांजैक्शन चार्जेस होते हैं वही लगे हैं। अब मुझे इसके अंदर अपना कोई भी रजिस्टर करने के लिए कोई भी कोड डालना पड़ेगा। ओके दोस्तों, मैंने अपना कोड डाल दिया है और मैं जस्ट ओके करता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं कोड कंफर्म हो चुका है और उसके बाद ये बैंक है, मुझे जस्ट इसके अंदर अपना बैंक सिलेक्ट करना, तो ये मेरा बैंक अकाउंट अटैच कर देगा। जस्ट आपको कोई नंबर नहीं डालना, अपना अकाउंट नंबर नहीं डालना है या कुछ भी नहीं डालना है। जैसे कि मेरा अकाउंट है PNB के अंदर, तो मैं इसके अंदर ढूंढ लेता हूँ PNB bank कहाँ पर है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये पंजाब नेशनल बैंक है, मैं इसको जस्ट सिलेक्ट करता हूँ। ओके दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं मेरा अकाउंट लिंक हो चुका है। आपको दोस्तों करना कुछ नहीं है, जस्ट अपना बैंक सिलेक्ट करना है, ये ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट लिंक कर देगा। ओके दोस्तों, उसके बाद मुझे सेट करना है अपना UPI pin, but मैं इस स्टेप को अभी स्किप कर देता हूँ। आइए देखते हैं दोस्तों इस ऐप के अंदर हमें क्या क्या सर्विस मिल रही है। आप इससे पेमेंट को सेंड कर सकते हैं, किसी को पेमेंट रिक्वेस्ट कर सकते हैं या स्कैन कर सकते हैं QR code, किसी का भी और पेमेंट ले सकते हैं। और दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हम ट्रांजैक्शन डिटेल्स देख सकते हैं, जो भी आप ट्रांजैक्शन करेंगे। और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप अपनी प्रोफाइल देख सकते हैं। जैसे कि ये देख सकते हैं ये मेरा QR code है, इसको कोई भी स्कैन करेगा तो उसके बाद वो मुझे इजीली पेमेंट कर सकता है। और दोस्तों उसके बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर UPI ID आएगी, आपकी जो भी ID होगी @UPI आएगा, वो आपकी पेमेंट एड्रेस होगा। आप इस एड्रेस को चेंज भी कर सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद मैं दिखा देता हूँ आपको, ये जैसे कि आप मनी रिक्वेस्ट करेंगे किसी को, इसके अंदर मनी रिक्वेस्ट के लिए आपको किसी का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं या फिर उसका पेमेंट एड्रेस डाल सकते हैं। या फिर दोस्तों इसके अंदर एक और इंटरेस्टिंग यूज़ है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर जनरेट QR code है। आपको यहाँ करना कुछ नहीं, जैसे आपको जस्ट मुझे किसी से पेमेंट लेना है तो मैं जस्ट 500 डालूँगा, उसके बाद डालूँगा क्यों लेना है, जैसे मैं यहाँ बिल लिख देता हूँ, जैसे जनरेट QR code कर देता हूँ। ओके दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं QR code generate हो चुका है। इस QR code को दोस्तों आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और किसी को सेंड भी कर सकते हैं, और या तो डायरेक्ट आप यहीं से शेयर कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं इसी ऐप के अंदर ही शेयर का ऑप्शन है, तो आप इस ऐप को जस्ट शेयर पे क्लिक करेंगे तो आप किसी भी ऐप के थ्रू अपना शेयर कर सकते हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक या किसी भी और ऐप के थ्रू आप इजीली शेयर कर पाएंगे। दोस्तों ये बहुत ही अच्छी फैसिलिटी है इस ऐप के अंदर। दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग ये ऐप बहुत ही सिंपल है, बहुत ही ईजी है, कोई भी इस ऐप को यूज़ कर सकता है। दोस्तों आप इजीली मनी सेंड कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, किसी को पेमेंट रिक्वेस्ट भी सेंड कर सकते हैं। और दोस्तों फ्यूचर में आने वाले समय में गवर्नमेंट इस ऐप के साथ और भी सर्विस लिंक करने वाली है। जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा, आप इसके थ्रू फिंगरप्रिंट स्कैन देने के बाद भी अपना पेमेंट सेंड कर सकते हैं। तो फ्यूचर में ये सर्विस भी आने वाली है। अभी तो आप जस्ट अपना UPI pin डालने के बाद आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं और फ्यूचर में आप अपना फिंगरप्रिंट स्कैन देने के बाद भी ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। ओके दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। होप ये वीडियो आपको पसंद आए हो। प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसी वीडियो आपको मिलती रहे। ओके दोस्तों, thank you for watching this video.